आज हम लोग एक्सरसाइज वन डी को क्लियर करेंगे। एक्सरसाइज वन डी है, इसको क्लियर करेंगे। प्राथमिक गणित टू वास्तविक संख्या वास्तविक संख्या को रियल नंबर ही बोलते हैं। प्रश्नावली वन डी का कुछ महत्वपूर्ण बातें पर हम लोग चर्चा करेंगे। ये बात महत्वपूर्ण निम्नलिखित पाँच बातें हैं। इन पाँच बातों से हम लोग को ये लेसन जो होगा पूरी तरह से समाप्त हो जाएगा। अगर ये पाँच बात अच्छे से समझ में आ जाए तो जितना भी इस लेसन का क्वेश्चन आने वाला है, सारा क्वेश्चन इन्हीं बातों पर टिका हुआ है। तो सबसे पहले हम इन, इस बात को क्लियर करेंगे कि है क्या। अगर ये क्लियर अच्छे से हो गया तो किताब का ये लेसन जो होगा पूर्णतः समाप्त हो जाएगा। देखिए, पहला पॉइंट क्या है? किसी संख्या को परिमेय संख्या कहते हैं। कोई परिमेय संख्या कब कहलाता है? यदि उसे p बाई क्यू के रूप में लिखा जा सके। जहाँ p और q एक पूर्णांक हो, p और q दोनों क्या होना चाहिए? पूर्णांक होना चाहिए एवं q शून्येतर पूर्णांक होना चाहिए। Q यानी ज़ीरो के अलावा में ज़ीरो नहीं रहना चाहिए, तब वह संख्या परिमेय संख्या कहलाता है। क्या कहलाता है? क्लियर हो गया ये? और ये वाला बात हम लोग वास्तविक संख्या के कॉन्सेप्ट में हम पढ़ा दिए सारा बात, फिर भी हम दोहरा रहे हैं इसको। अब यहाँ देखिए, परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार या तो शांत या अशांत आवर्ती होता है जी। परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार, अगर इसको दशमलव के रूप में हम दिखाना चाहते हैं परिमेय संख्या को, तो परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार या तो शांत होता है और नहीं तो अशांत आवर्ती होता है, होता है ना। अब इसका विलोम, वह संख्या जिसका दशमलव प्रसार शांत या अशांत आवर्ती होता है वह परिमेय संख्या होती है। कौन सी संख्या होगी? जिसका दशमलव प्रसार करने पर या तो शांत हो जाएगा या अशांत आवर्ती होगा तो वह परिमेय होगा। क्या होगा? फिर नेक्स्ट, परिमेय संख्या जिसका दशमलव प्रसार शांत होता है तो को p बाई क्यू के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। जो पर जिसका दशमलव प्रसार शांत होगा उसे p बाई क्यू के रूप में लिखा जा सकता है। कि q का अभाज्य गुणन और उसका q का अभाज्य गुणनखंड किया जाए तो q का अभाज्य गुणनखंड इस फॉर्म में होगा two n into five m के रूप में, या खाली टू या खाली ए फाइव के फाइव एम के रूप में हो सकता है, या तो two m into five m या टू एन सिर्फ हो सकता है या फाइव एम भी हो सकता है। यह होता है शांत दशमलव प्रसार का अभाज्य गुणनखंड करेंगे क्यू का तब तो वह शांत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? और इसके अलावा में और अगर कोई संख्या आ गया दो और पाँच के अलावे में और यदि कोई संख्या आ जाता है तो वह संख्या शांत ना हो करके अशांत आवर्ती होता है। क्या होता है? अशांत आवर्ती होता है। तो ये पॉइंट भी क्लियर हो गया। अब चौथा पॉइंट देखेंगे, यदि कोई परिमेय संख्या p upon two n into five m के रूप में हो, बदला जा सकता है, तो उसका दशमलव प्रसार शांत होगा। क्या होगा? और यदि इसके अलावा में कोई आ गया, अन्यथा मतलब इसके अलावा में कोई और आ गया, तो वह क्या होगा? अशांत आवर्ती होगा। क्या होगा? क्लियर है? उसके बाद यहाँ एक वास्तविक संख्या या तो परिमेय होगी या अपरिमेय। क्योंकि हम लोग जानते हैं कि वास्तविक संख्या दो प्रकार के होते हैं। वास्तविक संख्या दो प्रकार के होते हैं, एक होता है परिमेय और एक होता है, तो वही बोल रहे हैं एक वास्तविक संख्या या तो परिमेय होगी या यदि कोई वास्तविक संख्या परिमेय है तो ठीक है, अगर परिमेय नहीं हुआ तो वह संख्या क्या हो जाएगा फिर? अपरिमेय। लेकिन हाँ ध्यान रखे वह वास्तविक संख्या रहना चाहिए। क्या रहना चाहिए? अगर वास्तविक संख्या न रहेगा तो न तो वो परिमेय होगा और न ही अपरिमेय होगा। क्लियर हो गया कॉन्सेप्ट? तो इस बात को आप लोग को याद करके रखना होगा और तब जाके लेसन स्टार्ट हम लोग करेंगे और लेसन ये इन बातों से लेसन पूर्णतः समाप्त हो जाएगा। सिर्फ इन बात को याद करके आप लेसन को समाप्त कर सकते हैं। देखिए कैसे। अब हम लोग प्रश्नावली वन डी को क्लियर करेंगे, जिसमें पहला क्वेश्चन है रिक्त स्थानों को भरे। रिक्त स्थानों को, तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, तेईस बटा दो के पावर तीन, ध्यान दीजिएगा, तेईस बटा दो के पावर तीन इंटू पांच के पावर दो है, का दशमलव प्रसार क्या होगा जी? तो बताए थे कि जिसका क्यू का अभाज्य गुणनखंड दो और पांच के रूप में हो तो वह शांत होता है। क्या होता है? तो पहला में क्या भरा जाएगा? दूसरा क्वेश्चन एक सौ सैतालीस बटा दो बटा दो के पावर दो, पाँच के पावर सात और सात के पावर पाँच है, तो यह क्या होगा? देखिए दो और पाँच के अलावा भी कोई संख्या आ ना गया, तो ये होगा अशांत। क्या हो गया? तीसरा क्वेश्चन चार बटा पचहत्तर, तो पचहत्तर को अगर अभाज्य गुणनखंड किया जाए तो ध्यान से देखिए तीन से पहले ही लग गया जी ना, और जब तीन इसमें शामिल, तीन तो कटेगा नहीं चार से, नहीं नहीं कटेगा, तो ये क्या हो गया? अशांत हो गया। ये भी क्या हो गया? अब देखिए चौथा, ज़ीरो पॉइंट तीन सात पाँच के पी बाई क्यू के रूप में क्यू का रूप होगा, क्यू का रूप पूछ रहे हैं हम लोग से, तो ध्यान दीजिए, ये यहाँ से पॉइंट हटाएँगे तो क्या हो जाए, एक दो तीन, तो एक पर कितना ज़ीरो, तीन ज़ीरो। और इसको काटना चाहते हैं तो काट दीजिए, और काटने के बाद अभाज्य गुणनखंड निकाल के यहाँ लिख देना है। चलिए, अगर इसको काटना चाहते तो काट दीजिए, और नहीं काटना चाहते देखिए एक हज़ार है ना, इसको करते हैं अभाज्य गुणनखंड, क्या करते हैं, तो दो से कितना बार में, फिर दो से, और फिर दो से एक सौ पच्चीस, और फिर पाँच से पच्चीस, और फिर पाँच से पाँच। तो देखिए दो के पावर तीन और पाँच के पावर भी कितना हो गया, इस रूप में व्यक्त किया जा सकता है। अगर आप इसको काट के छोटा कीजिएगा तो यहाँ पर चेंज हो सकता है ना, अगर काट के छोटा पाँच से काटेगा तो छोटा होगा नहीं, और जब छोटा कीजिएगा तो पाँच पाँच घात कम सकता है, पाँच घात क्या होगा, इसलिए यहाँ पर ध्यान दे लीजिएगा अपने से। अब अगला क्वेश्चन है फाइव। फाइव देखिए, one two three point zero nine six के पी बाई क्यू के रूप में लिखे, इसको भी पी बाई क्यू के रूप में लिखना है और क्यू का रूप लिखना है। क्यू का क्या रूप होगा, तो ध्यान दीजिए, यहाँ से हटा कितना होगा, एक दो तीन, तीन अंक के बाद था। अब इसको काट के छोटा भी दूसरे से काटिएगा तो छोटा होगा ना, काट के छोटा करने के बाद भी अभाज्य गुणनखंड कर सकते हैं आप, तो कर लीजिएगा। और हम ऐसे ही बता दे रहे हैं, दो से लगाएँगे कितना बार में, फिर दो से लगाएँगे, फिर दो से लगाएँगे, और एक सौ पच्चीस फिर दो से लगेगा, तीन से लगेगा, तो पाँच से लगाएँगे कितना, और फिर पाँच से। तो अगर बिना काटे हम लिखेंगे तो क्यू का रूप ये वाला हो जाएगा, दो के पावर तीन और पाँच के पावर भी कितना। अगर आप काट के लिखेगा तो यहाँ पर दो वाला के पावर में चेंजिंग आ सकता है, ठीक है। आगे अब हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न है। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित को यदि संभव हो, निम्नलिखित को यदि संभव हो तो उसे पी बाई क्यू, पी बटा two M two N into five M के रूप में लिखे। बदलना है ना। चलिए पहला क्वेश्चन क्या है, Zero point zero eight seven five. इसको इस रूप में व्यक्त करना है। तो चलिए देखिए, सबसे पहले पॉइंट को हटाने की कोशिश करेंगे तो कितना हो जाएगा? आठ सात पाँच। पॉइंट के अंक के बाद है एक दो तीन चार ना, तो एक पर के जीरो चार जीरो। इसको काटिए पाँच से, काट के और छोटा करना होगा। काट के क्या करेंगे हम लोग? तो पाँच से कटे कितना बार में जी? पाँच एकम पाँच, आ गया तीन तो हो गया सैंतीस, सात पचे अब पचा, अब पाँच दूनी, बाकी इधर तीन गो जीरो। उसके बाद और पाँच से कटेगा ना जी, पाँच ही पंद्रह, यहाँ बच गया पचास, और इसको पाँच से काटेंगे तो कितना? चार सौ बार में कटेगा। और कटेगा भी पाँच से ही सात बार में, पाँच से अस्सी बार में, तो टोटल हो गया सात बटा कितना ही। अब अस्सी का निकालेंगे तो अस्सी का भाज गुणनखंड कीजिए, दो से चालीस, फिर दो से, फिर दो से, और फिर दो से, तो कितना हो गया? सात बटा दो के पावर एक दो तीन चार न, और पाँच के पाँच, तो आना गया इसके रूप में। तो ये वाला आपका आंसर हो गया, कोई दिक्कत? अब दूसरा question zero point one zero five है। चलिए देखिए, यहां से ये पॉइंट हटा, एक दो तीन, एक दो आना गया। अब चलिए काट के इसको छोटा करते हैं हम लोग। 105 को अगर पाँच से काटते हैं तो कितना बार में? इक्कीस बार में कटेगा, और ये और कटेगा अब नहीं कटेगा, तो हम इक्कीस का इक्कीस अब बटा यहाँ दो सौ का भाज गुणनखंड ज्ञात कर लेंगे, दो से फिर दो से फिर दो से, और पच्चीस को पाँच गुने पाँच न, तो चलिए दो के पावर कितना एक दो, और यहाँ पाँच के पावर एक बन गया ये, कोई दिक्कत है? तो इस प्रकार से हम लोग को तीसरा बना लेना है, चौथा बना लेना है, पांचवा देखते हैं ना। अब देखिए पांचवा देख लीजिए ध्यान से, पांचवा one point six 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 dot dot dot, यहां पर ये क्या शांत है? शांत होगा तब नहीं इस रूप में बदला जाएगा, ये अशांत आवर्ती है, तो लिखेंगे इसका इस फॉर्म में लिखना संभव नहीं है, क्योंकि यह क्या है? अशांत आवर्ती है, इसलिए इसे P upon two N into five M के रूप में नहीं लिखा जा सकता है। तो दूसरा भी क्लियर हो गया।
तीसरा क्वेश्चन है कि बिना भाग दिए बताए कि निम्नलिखित के किनका दशमलव प्रसार शांत होगा और किनका नहीं, उनके उत्तर की पुष्टि करें। देखिए, जिनका अगर दशमलव प्रसार शांत होगा तो उसको शांत के फॉर्म में लिखना है कि कितना पर वो शांत हुआ। चलिए ध्यान दीजिए, पहला क्वेश्चन है दो बटा उन, सॉरी, उनतीस बटा तीन सौ तैतालीस। तो देखिए, तीन सौ तैतालीस का अगर अभाज्य गुणनखंड करें तो दो और पाँच के अलावा में आने वाला संख्या होगा, और जब दो और पाँच के अलावा में आएगा तो ये शांत होगा। तो बिना भाग दिए बता दिए ना, बिना भाग दिए मतलब अभाज्य गुणनखंड करना होगा। हर का अभाज्य गुणनखंड कीजिए और उसमें अगर दो और पाँच के फॉर्म में आता है तो वह शांत, और उसके अलावा आएगा तो, तो ये शांत होगा क्या शांत होगा? चलिए लिखा जाएगा शांत। दूसरा तीन बटा आठ, आठ को अगर अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो गुने दो गुने दो होगा ना जी, तो केवल दो के रूप में भी होता है तो क्या होता है वो, क्या होता है? यहाँ लिख देंगे शांत है। क्या है? तीसरा चौसठ बटा चार सौ पचपन, तो सबसे पहले चार सौ पचपन का अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करेंगे जी। चलिए कितना से लेगा, पहले लास्ट में अगर पाँच तो पहले तीन से लगाने की कोशिश करेंगे, तीन से ना लगे तब पाँच से, और तीन से लगने का तरीका क्या बताते हैं, सभी संख्या को जोड़िए और जोड़ने पर तीन से कटना चाहिए। तो पाँच पाँच दस चार चौदह, चौदह तीन से कटता है तो यानी कितना से लगेगा, नौ पचे, और यहाँ कितना आ गया, अरे पाँच एम पाँच, सात से लगेगा फिर कितना। अब ध्यान दीजिए पाँच के अलावा में तेरह भी सात, तेरह और सात है ना, तो ये अशांत हो गया। क्या हो गया, यानी शांत ना होगा, क्या होगा। चलिए आप देखेंगे चौथा क्वेश्चन, छह बटा पंद्रह है, इसको काट के छोटा कीजिए तो काटेंगे तो कितना होगा, दो ही और पाँच ही। चलिए लास्ट में कितना बच गया, तो ये हो गया शांत। क्या हो गया, चलिए चौथा क्या हो गया। अब पांचवा देखेंगे हम लोग, पैंतीस बटा पचास, काट के पहले छोटा कर लेंगे और ना भी छोटा करेंगे तो अगर हम निकालते हैं अभाज्य गुणनखंड तो दो गुने पाँच पाँच का पावर दो होता है ना, तो ये क्या हो जाएगा, शांत हो जाएगा ना, तो ये पांचवा शांत है। छठा देखेंगे अब हम लोग। तो इस प्रकार से आप लोग सभी इसमें से सभी क्वेश्चन को सॉल्व कर लीजिएगा। टोटल कितना क्वेश्चन है, नौ है, तो नौ क्वेश्चन को देख लेना कौन शांत होगा कौन, क्लियर हो गया ना तीसरा। अब हम लोग चौथा देखेंगे, निम्नलिखित का दशमलव प्रसार ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पर दशमलव प्रसार ज्ञात करना होगा, कितना दशमलव प्रसार होगा, कितना अंक के बाद रुकेगा, कितना अंक के बाद नहीं रुकेगा, इसको लिखना है। अब चलिए देखते हैं हम लोग चौथा में पहला क्या है, तीन, पहला है तीन पूर्णांक तीन बटा, इसका दशमलव प्रसार ज्ञात करना है। तो देखिए आठ त्रिकी चौबीस और तीन कितना होता है जी, बटा में, अभी से इसमें हम लोग भाग देंगे, क्या करेंगे, चलिए आठ त्रिकी कितना बचेगा, अब देखिए इसमें भाग ना लेगा तो यहाँ बैठा देंगे एगो दशमलव, और ये दशमलव हर एक बार जितना शेष आएगा सभी शेष को एगो जीरो गिफ्ट करता है फ्री में, है ना। तो देखिए एक जीरो गिफ्ट किया इसको, कितना बार मिलेगा, सबसे पहले यहाँ देखिए आठ है तो शांत ना होगा, तीन अंकों के बाद ही रुक जाएगा, क्योंकि यहाँ दो का अधिकतम पावर तीन ही ना आने वाला है, तो तीन अंक के बाद क्या हो जाएगी। तो चलिए देखिए फिर से लगाएंगे कितना बार में, आठ त्रिकी, ये नीचे कितना बचेगा, अब ध्यान दीजिए ये फिर इसको एगो जीरो गिफ्ट कर रहा है, आठ सते छप्पन, कितना बचेगा, फिर यहाँ जीरो गिफ्ट किया, आठ पचे चालीस, तो देखिए कितना आया, तो यहाँ लिख देंगे तीन दशमलव तीन सात पाँच, ये हो गया आंसर। कोई दिक्कत है? दूसरा क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, एक मिनट बन जाएगा, ठीक है, देख लेते हैं दूसरा क्वेश्चन। तीन सौ सत्ताईस बटा कितना, देखिए अब इतना ऐसे बड़ा रहेगा तो इतना ज्यादा काम इसमें नहीं करना है। सबसे पहले तीन सौ सत्ताईस को हम पांच गुने सौ लिख सकते हैं ना। अब सबसे पहले क्या कीजिए, पांच से एक में भाग कराइए। क्या करेंगे हम लोग, पांच से भाग कराते हैं, कोई दिक्कत तो भाग कराइए। पांच छह बचा दो सत्ताईस ना, बचा दो, ओ सॉरी, और लगेगा दशमलव जीरो, पाँच चौके कितना आ गया, पैंसठ पॉइंट चार बटा कितना, सौ भी है ये ना है। अब देखिए नीचे के गो जीरो है, तो ये दो अंक के बाद इधर आ जाएगा, दो अंक के बाद क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा दो अंक घसक ना गया इधर जी, तो ये जीरो लगा हुआ जाता है, जिसको सिंगारी जीरो कहते हैं। अगर ये जीरो ना लगावल जाए तो बढ़िया दिखाई। देखो हमारे यहाँ महिलाओं का अगर श्रृंगार नहीं किया जाए तो क्या इन लोग अच्छा लगेंगे देखे में। तो इसी प्रकार से चौथा के सभी क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर लेंगे, बहुत इजी है ना। अब देखेंगे पांचवा, पांचवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित वास्तविक संख्याओं में कौन परिमेय और कौन नहीं है? कौन परिमेय है और कौन परिमेय नहीं है? परिमेय की स्थिति में पी बाई क्यू के रूप में क्यू का भाज गुणनखंड के विषय में क्या कहा जा सकता है? क्या वह शांत हुआ कि? इसके बारे में हम लोग को बताना है। चलिए पहला क्वेश्चन है, पहचानना इसमें कि परिमेय हुआ कि। चलिए तैतालीस पॉइंट एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इस पर रेकरिंग है। तो जब किसी संख्या पर रेकरिंग दे दिया जाता है, यानी इसके कहने का मतलब ये है कि फिर से अगर भाग दिया जाता है तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ ऐसे आता रहता। तो यह संख्या परिमेय है, लेकिन इसे पी बाई क्यू के रूप में व्यक्त नहीं किया जाता, क्योंकि यह शांत आवर्त आवर्ती है ना जी, ये परिमेय है लेकिन इसे पी बाई क्यू के रूप में लिखा नहीं जा सकता है। क्लियर हो गया पहला। दूसरा, दूसरा है zero point one two zero, ठीक है ना, वन टू डबल जीरो। अभी यहीं से आप देख सकते हैं कि वन टू के बाद जीरो, वन टू के बाद डबल जीरो हो गया तो संख्या बदल ना गया। और जब संख्या बदल जाता है तो वो क्या होता है, अपरिमेय होता है। तो यह संख्या क्या है, अपरिमेय है। तीसरा, या अनावर्ती भी कह सकते हैं, लेकिन अपरिमेय कहेंगे यहाँ, परिमेय और अपरिमेय पहचानने के लिए बोला था। अगला पाँच पॉइंट एक दो तीन पाँच, ओ सॉरी पाँच तीन सात है ना, और रेकरिंग है। तो देखिए रेकरिंग है तो, तो परिमेय है, ये परिमेय है ना, तो यह संख्या परिमेय होगा, इसे भी पी बाई क्यू के रूप में व्यक्त। आगे चौथा क्वेश्चन, देखिए पी बाई क्यू के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, क्यू का जो अभाज्य गुणनखंड होता है ना, उसके रूप में व्यक्त नहीं होगा, ये दो और पांच के रूप में नहीं होगा। अगला है जीरो पॉइंट तीन पाँच तीन पाँच पाँच तीन पाँच पाँच पाँच, देखिए तो यह क्या है, अनावर्ती है ना जी, अनावर्ती था अपरिमेय, तो ये दोनों अपरिमेय और ये दोनों परिमेय हो गया। तो इस प्रकार से हमारा आज का लेस, ये लेसन समाप्त होता है। प्रश्नावली वन डी क्लियर हो गया। अब हम लोग आगे पढ़ेंगे बहुपद। क्या पढ़ना है, चलिए ठीक है।